अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, खुश आमदीद आपके अपने चैनल biharboardALLSUBJECT में। उम्मीद करता हूँ दोस्तों आप सब अच्छे होंगे। दोस्तों आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं inter exam 12th class के उर्दू के कुछ vvi सवाल जवाब के बारे में। इसलिए दोस्तों वीडियो को पूरा ज़रूर देखें और वीडियो पसंद आने की सूरत में वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कर दें और कमेंट सेक्शन में हमें ज़रूर बताएं। साथ ही चैनल पर आने वाले नए दोस्तों से रिक्वेस्ट है कि सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब करके मौजूद बेल आइकन पर क्लिक कर दें ताकि नए नए वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचते रहे। तो दोस्तों आप लोग वीडियो के इन तक बने रहें और एग्ज़ाम तक आप लोग मेरे साथ बने रहें। और अभी तक अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। आपको एग्ज़ाम के करीब करीब आपको फिर सब्जेक्टिव vvi सवाल जवाब भी कराएंगे जो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेगा। इसलिए आप मेरे चैनल के साथ और मेरे साथ एग्ज़ाम तक बने रहें। इसको अगर आप कर लेंगे तो आपको फिर कोई बुक पढ़ने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आपको इस वीडियो में बेसिक और ग्रामर यानी कवायद दोनों कराएंगे। तो दोस्तों आइए कीमती समय को बचाते हुए बढ़ते हैं अपने सवाल जवाब की तरफ। इस वीडियो का पहला सवाल है, फ़रहतुल्लाह बेग के साथ मदरसे में कौन थे? तो ए नंबर में है मिस्टर रज़ा, बी नंबर मियाँ दानी और सी नंबर में है मिस्टर मुबीन और डी नंबर मियाँ सानी। इसका आप लोग आंसर कीजिए। तो होप आप लोग इसका आंसर कर चुके होंगे। इसका सही आंसर है बी नंबर मियाँ दानी साहब। फ़रहतुल्लाह बेग के साथ मदरसे में मियाँ दानी साहब थे। अगला सवाल है, उर्दू का पहला खाका निगार खाका निगारी कौन है? ये बहुत ही vvi, इस, इस पर आप vvi लगा लीजिए, ये बहुत बार पूछा जा चुका है पहले भी। तो ए नंबर में है रशीद अहमद सिद्दीकी, बी नंबर मौलवी अब्दुल हमद, सी नंबर मिंटू साहब और डी नंबर फ़रहतुल्लाह बेग। इसका आंसर कीजिए। आप लोग आप लोग इसका आंसर कर चुके होंगे। तो इसका सही आंसर है डी नंबर फ़रहतुल्लाह बेग साहब। फ़रहतुल्लाह बेग साहब सबसे पहले उर्दू का खाका निगारी हैं। अगला सवाल है, सी पारा ए दिल किसकी तसनीफ़ है? सी पारा ए दिल किसकी तसनीफ़ है, इसके लिए मुसन्निफ़ कौन है? तो ए नंबर में है ख्वाजा हसन निसा निज़ामी, बी नंबर वज़ीर आगा और सी नंबर रशीद अहमद सिद्दीकी और डी नंबर अंजुम मानपुरी। आंसर कीजिए आप लोग। होप आप लोग इसका आंसर कर चुके होंगे। तो इसका सही आंसर है ए नंबर ख्वाजा हसन निज़ामी साहब। बढ़ते हैं अगला सवाल की तरफ।
अगला सवाल है, अरबी में नाश्ता को क्या कहते हैं? ये भी, इस पर भी आप v.v.i लगा लीजिए। अरबी में नाश्ता को क्या कहते हैं? ए नंबर में है फतूर, बी नंबर इफ्तार, सी नंबर निहार, डी नंबर कुलिया, कलिया। आप लोग इसका आंसर कीजिए। आप अब लोग इसका आंसर कर चुके होंगे। इसका सही आंसर है दोस्तों ए नंबर फतूर। अरबी में नाश्ता को फतूर कहते हैं और फतूर की जमा है इफ्तार। अगला सवाल है, वज़ीर आगा का ताल्लुक किस मुल्क से है? ए नंबर में Hindustan, B number Bangladesh, C number Pakistan, D number Iran. आप लोग आंसर कीजिए। होप आप लोग इसका आंसर कर चुके होंगे। इसका सही आंसर है दोस्तों ए नंबर हिंदू, हमारे हिंदुस्तान से। बढ़ते हैं सेट टू की तरफ। सेट टू का पहला सवाल है, शायर की जमा क्या है? आपको मैंने वीडियो के शुरू में ही बता दिया बता दिया था कि आपको इसके साथ ग्रामर भी यानी कवायद भी कराएंगे। तो ये दोस्तों ये कवायद का सवाल है, उर्दू में शायर की जमा क्या है? ए नंबर में अशआर, बी नंबर शेर और सी नंबर शायरी, डी नंबर शोरा। आंसर कीजिए आप लोग। होप आप लोग इसका आंसर कर चुके होंगे। इसका सही आंसर है डी नंबर शोरा। और शायर की जमा यानी शोरा होगा और शेर की जमा अशआर होगा। और शायरी जो है वो शेर जो कहते हैं उसी को शायरी बोलते हैं। अगला सवाल है, दर्ज ज़ैल अल्फाज में कौन मुज़क्किर नहीं है? अब देखिए ये भी कवायद का सवाल है, वो भी था, ये भी मैं आपको अभी कवायद करा रहा हूँ। दर्ज ज़ैल अल्फाज में कौन से कौन मुज़क्किर नहीं है, यानी मुज़क्किर और मुअन्निस उर्दू में जो है और हिंदी में इसको स्त्रीलिंग पुल्लिंग बोलते हैं, तो इसमें कौन सा मुज़क्किर नहीं है आपको ये ढूंढना है। इसका आंसर ए नंबर में गुल, बी नंबर मौज, सी नंबर समंदर, डी नंबर वक्त। इनमें कौन मुज़क्किर नहीं है? आंसर कीजिए आप लोग। होप आप लोग इसका आंसर कर चुके होंगे। इसका सही आंसर है दोस्तों बी नंबर मौज। मौज जो है वो मुज़क्किर नहीं है, मुअन्निस है, बाकी ये सारे मुज़क्किर हैं। अगला सवाल है, नीचे लिखे अल्फाज में मुज़क्किर कौन है? देखिए सवाल को बिल्कुल घुमा के उल्टा पूछ लिया है, वहाँ आपको मुअन्निस बताना था, मुज़क्किर बताना है। तो ए नंबर में आदत, बी नंबर सरवत, सी नंबर आफ्ताब, डी नंबर दौलत। आंसर कीजिए आप लोग। होप आप लोग इसका आंसर कर चुके होंगे। इसका सही आंसर है सी नंबर आफ्ताब। आफ्ताब मुज़क्किर है, बाकी आदत, सरवत और दौलत ये तीनों मुअन्निस है।
अगला सवाल है, दर्ज ज़ैल अल्फाज में किस लफ्ज़ का इमला दुरुस्त नहीं है? इसमें कौन सा लफ्ज़ सही नहीं है, आपको ये बताना है। ए नंबर में जेली, बी नंबर आफत, सी नंबर आज, डी नंबर अक़द। आंसर कीजिए आप लोग। होप आप लोग इसका आंसर कर चुके होंगे। इसका सही आंसर है बी नंबर आफत। दोस्तों आफत ऐसे होता है, है ना, और यह आफत ऐन से लिखा हुआ है जबकि अलिफ से होना चाहिए, इसलिए ये लफ्ज़ सही नहीं है। अगला सवाल है, नाच न जाने आंगन टेढ़ा क्या है? नाच न जाने आंगन टेढ़ा क्या यह मुहावरा है? ए नंबर में मुहावरा, बी नंबर कहावत, सी नंबर पहेली और डी नंबर मकूला। आपको बताना है मुहावरा है या पहेली है या मकूला या कहावत। आंसर कीजिए आप लोग। होप आप लोग इसका आंसर कर चुके होंगे। इसका सही आंसर है बी नंबर कहावत। नाच न जाने आंगन टेढ़ा क्या है, ये कहावत है। ध्यान से आप लोग देख लीजिएगा, नहीं इसको मुहावरा कर देंगे आप लोग, ये सब में नंबर फंस जाता है दोस्तों। अगला सवाल है, लफ्ज़ सूरत का मुतरादिफ क्या है? मतलब उसका जिसको समरा, हिंदी में समरा, समरान, समानार्थी शब्द बोलते हैं, इसका दूसरा शकल कौन सा है? इसको दूसरे मतलब सूरत को और किस नाम से जाने जाते हैं? तो ए नंबर में हुस्न, बी नंबर सीरत, सी नंबर चेहरा, डी नंबर शक्ल। आंसर कीजिए आप लोग फटाफट। होप आप लोग इसका आंसर कर चुके होंगे। इसका सही आंसर है दोस्तों डी नंबर शक्ल। सूरत का दूसरा मतलब सूरत को दूसरे लफ्ज़ में हम शक्ल बोलेंगे या मुतरादिफ इसका शक्ल है, जिसको हिंदी में सूरत का मतलब समानार्थी शक्ल है। एक हो, एक होता मुतज़ाद, वो होता उल्टा, और ये मुतरादिफ हुआ सम, समानार्थी। और मुतज़ाद के माने हुआ विलोम। अगला सवाल है, इसी के साथ अगला सवाल की तरफ बढ़ते हैं। अगला सवाल है, अनीस मरसिया गो शायर है, इसमें लाहिका कौन है? देखिए ये भी कवायद का सवाल है। ए नंबर है मरसिया, बी नंबर अनीस, सी नंबर गो, डी नंबर शायर है। आप लोग इसका आंसर कीजिए। होप आप लोग इसका आंसर कर चुके होंगे। इसका सही आंसर दोस्तों सी नंबर गो, इसमें लाहिका जो है गो है। मरसिया गो शायर है ना, मरसिया गो, इसलिए लाहिका गो है इसका। अगला सवाल है, दर्ज ज़ैल में साबिक़ा लफ्ज़ की निशानदही कीजिए। साबिक़ा मतलब पहले की। ए नंबर में बागबान, बी नंबर पानदान, सी नंबर दुकानदार और डी नंबर ला इल्म। आंसर कीजिए आप लोग। होप आप लोग इसका आंसर कर चुके होंगे। इसका सही आंसर है डी नंबर ला इल्म।
अगला सवाल है, नीचे लिखे अल्फाज में इसमें नुकरा नकरा या इसमें आम कौन है? ए नंबर में आम, बी नंबर फल, सी नंबर सेब और डी नंबर अमरूद। इसका आंसर कीजिए। होप आप लोग इसका आंसर कर चुके होंगे। इसका सही आंसर डी नंबर अमरूद। इसमें नुकरा इसमें आम जो है वो अमरूद है। नहीं दोस्तों, इसका गलत हो गया। इसका जो सही आंसर है वो मेरे हिसाब से भी फल फल होना चाहिए, क्योंकि आम एक फल का नाम हुआ, सेब एक फल है, डी और अमरूद एक फल है, लेकिन ये फल में सारे आते हैं, इसलिए इसमें आम जो है इसको सारे को हम फल ही कहेंगे ना। तो इसका सही आंसर है बी नंबर फल, फल होगा इसका। अगला सवाल है, नीचे लिखे अल्फाज में इसमें नुकरा या इसमें आम कौन है? ये सवाल पहले भी कर चुके हम एक बार। तो इसका सही आंसर है बी नंबर फल, क्योंकि आम, सेब, अमरूद ये सब सारे फल हैं, इसलिए इसमें इसका जो आम नाम है सब फलों का, इसको फल ही कहेंगे हम। अगला सवाल है, दर्ज ज़ैल अल्फाज में इसमें आला की मिसाल कौन सा लफ्ज़ है? इसमें आला आपको बताना है। ए नंबर में खुशबू, बी नंबर घड़ी, सी नंबर चमक, डी नंबर हसीन। आंसर कीजिए आप लोग। होप आप लोग इसका आंसर कर चुके होंगे। इसका सही आंसर है बी नंबर घड़ी, है ना। खुशबू, चमक, हसीन ये तो सब महसूस करने वाला चीज़ हुआ, लेकिन घड़ी एक रियली मूर्त चीज़ हुआ जिसको हम टच और फील कर सकते हैं। अगला सवाल है, बागो बहार किस फारसी किस्से का तर्जुमा है? ए नंबर में अखलाकी हसनी, बी नंबर चार दरवेश, सी नंबर गुलिस्तान सादी और डी नंबर चार मकाला। इसका आंसर कीजिए। होप आप लोग इसका आंसर कर चुके होंगे। इसका सही आंसर है दोस्तों बी नंबर चार दरवेश। ये जो है किस्से का जो तर्जुमा है वो चार दरवेश है, बागो बहार। बागो बहार फारसी से इसको उर्दू में किया गया है। अगला सवाल है, बसंत सिंह बसंत सिंह संघ का किरदार, बसंत सिंह का किरदार किस अफसाने में है? देखिए इस पर भी आप लोग लगा लीजिए, ये पहले भी कई बार आ चुका है। ए नंबर में है क्वारंट क्वारंटन, बी नंबर परामस, सी नंबर टोबा टेक सिंह और डी नंबर भोले बिसरे गीत। इसका आंसर कीजिए।
होप आप आप लोग इसका आंसर कर चुके होंगे। इसका सही आंसर दोस्तों सी नंबर टोबा टेक सिंह। बसंत सिंह का किरदार जो है वो टोबा टेक सिंह अफसाने में है। तो ये था दोस्तों inter exam 12th class के उर्दू के कुछ vvi objective सवाल जवाब। दोस्तों आज इतना ही तक रखिए, मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए आप अपना बहुत सारा ख्याल रखिए। दीजिए मुझे मुझे इजाज़त। खुदा हाफिज़।